Hi friends, Nenotronics के इस चैनल में आप सभी का बहुत बहुत सावित है हम यहाँ पर लिखे आते हैं आप सभी के लिए latest job update, freshers और experience के लिए अगर आप से कोई वीडियो miss भी हो जाती है तो आप simply google पर Nenotronics.com लिखे जिससे आप इसे open कर सकेंगे तो आपके सामने यह site खुल जाएगी जहां से आप direct apply कर सकते हैं और अगर आप हमारे telegram group को join करना चाते हैं तो banner पर click कीजिए जिससे आपके सामने devops training and job update वाला channel खुल जाएगा जिससे आप direct join कर सकते हैं जहां पर हम आप सभी के लिए लेके आते हैं जाब अपडेट और चलते हैं आज की job update की और आज की job opportunity वो होने वाली है devops freshers के लिए तो चलते हैं हम सीधे हमारे screen की और तो यह जो opportunity है वो है cloudrock.com की और से तो आप इसके career page में जाएगे तो आपको यहाँ पर बहुत सी job opportunities दिख जाएगे में description में इसका link आपको दे दूँगा तो आपको यहाँ सीधे जाना है devops engineer के और apply पे click करना है और अगर आप devops internship करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे भी apply कर सकते हैं तो चलते हैं हम हमाँ यहाँ पर devops engineer बे तो जैसे ही आप devops engineer देखेंगे we are expanding our team and looking forward to hire with mentioned skill set तो अगर आपके अंदर ही skill set है जो job description इसका होने वाला है कोई भी एक cloud platform जो है आपको आना चाहिए और आपके पास certification है तो वो आपके लिए plus point होने वाला monitoring tool monitoring tool की अगर बात करें तो नागयों सो गया प्रमेथी से सो गया वह आपको आना चाहिए infrastructure automation tool की बात करी जाए तो infrastructure automation के लिए अभी जो बहुत market में बहुत trending है वह है terraform तो आप उसके लिए उप कर सकते हैं या उसका certification आप ले सकते हैं configuration management tool तो मार्केट में अभी जो hype कर रहा है वो ansible है तो अगर आप ansible में अच्छे है या आपको puppet आता है या शैफ आता है तो एक किसी को भी आप अपना इस्ट्रॉंग कर सकते हैं तो CICD tools की बात करी जाए तो आप Jenkins जो है अभी market में बहुत trending है और containers platform की बात करी जाए तो आपको Kubernetes और Docker आना ही चाहिए scripting language की बात करी जाए तो कोई सी भी scripting language कोई shell scripting हो गई या python हो गई यहाँ पर यह आपको आने चाहिए और benefits की बात करी जाए तो opportunity to work on latest technology होने वाला है collaboration with enthusiastic DevOps expert के साथ आप काम करने वाले और अगर आप internship के लिए देख रहे है तो आपको चलना है यहाँ पर और यहाँ पर आपको internship के लिए apply कर लेना है तो DevOps internship के लिए भी इन्होंने चीज़े वही मांगी है कि must have certification on any cloud और मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि अगर आप cloud के certification के लिए apply कर रहे तो आप उसके लिए कम से कम 10-15 दिन की पहले महनद कीजी उसके बात apply कीजी क्योंकि यह certification थोड़े महंगे होते और qualification की यहाँ बात कर करते हैं तो वीटेक होने वाला है और प्रिफरेंटी कम्पेटर साइंस तो अगर आपको इससे related कुछ भी कोशन से तो हमें कमेंड में जरूर बताईएगा and मैं आपको description में इसका link भी देदूँगा और आपके पास को feedback हो हमारे लिए तो आप जरूर हमें कमेंड में तल्यम तेम इसकार आपको बतादाएगा और आपको?